Toothbrush कैसा होना चाहिए और TOOTH BRUSH करने का सही तरीका क्या है और दिन में TOOTH BRUSH कितनी दफ़ा करना चाहिए, ये सब आपको मालूम होगा आज की वीडियो में। मैं हूं Dr. Inqalab Fareed, मैं एक डेंटिस्ट हूं और निश्तर हॉस्पिटल में रेजिडेंट मैक्सिलोफेशियल सर्जन हूं। तो आज हम बात कर रहे हैं कि TOOTHBRUSH जो कि एक बहुत अहम टूल है, हम जिससे अपने दांतों की हिफाजत करते हैं, दांतों को बीमारियों से बचाते हैं, उसको TOOTHBRUSH कहते हैं। अब वो TOOTHBRUSH कैसा होना चाहिए आज ही हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले TOOTHBRUSH कैसा होना चाहिए का मतलब यह है कि TOOTHBRUSH जिस चीज़ से बना होता है वो मटेरियल क्या होता है, वो कैसा होता है, ये सारी बातें आज हम डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ। सबसे पहले जो TOOTHBRUSH होता है वो किस चीज़ से बना होता है? वो बना होता है ब्रिसल्स के साथ, जो बारीक बारीक धागे होते हैं जिनकी मदद से TOOTHBRUSH बना होता है, एक ब्रश की शक्ल इख्तियार करता है। अब सबसे पहले ये जो ब्रिसल्स हैं इनकी टाइप पे डिपेंड करता है कि TOOTHBRUSH कैसा होना चाहिए। ये ब्रिसल्स किस किस्म के होते हैं, या तो ये सख्त होते हैं या ये नरम होते हैं, या ये इन्हें कह लें जी बारीक होते हैं या थोड़े से मोटे होते हैं। तो जो भी है, कौन सी टाइप का ब्रिसल हमारे लिए, हमारे दांतों के लिए, हमारे मसूड़ों के लिए अच्छा है। तो कौन कौन सा ब्रिसल्स होते हैं? एक तो TOOTHBRUSH जब जिन ब्रिसल से बना होता है वो हार्ड हो सकते हैं, वो मीडियम हार्ड हो सकते हैं, वो सॉफ्ट हो सकते हैं और वो एक्स्ट्रा सॉफ्ट हो सकते हैं, जिनको हम अल्ट्रा सॉफ्ट भी कहते हैं। तो इन ब्रिसल्स में से कौन सा ब्रिसल से बना हुआ टूथ TOOTHBRUSH हमारे लिए बेस्ट है? तो सबसे पहले ये एक बहुत ही अहम बात कि, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग ज़्यादा तवज्जो नहीं करते, पेशेंट्स भी ज़्यादा तवज्जो नहीं करते इस बात पे कि TOOTHBRUSH कैसा होना चाहिए। तो TOOTHBRUSH आप हमेशा वो इस्तेमाल करें जिसकी ब्रिसल्स एक्स्ट्रा सॉफ्ट हैं या अल्ट्रा सॉफ्ट हैं। इसके अलावा वो सॉफ्ट हैं या मीडियम हार्ड हैं या हार्ड हैं, तो वो सारे टूथब्रशेज़ आप इस वक्त निकाल के फेंक दें। ना भी फेंकें तो कोई और इस्तेमाल भी उस उनकी मदद से आप कर सकते हैं, लेकिन उनसे आपने दांतों को ब्रश नहीं करना। पॉइंट क्लियर हो गया। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि ब्रिसल्स, ये तो हो गया ब्रिसल्स की टाइप, चलें भी उसकी बेस पे हमने ब्रश की टाइप को डिसाइड कर लिया कि एक्स्ट्रा सॉफ्ट या अल्ट्रा सॉफ्ट हो। अब हम आगे चलते हैं कि ब्रिसल्स की अरेंजमेंट, ब्रिसल्स की अरेंजमेंट किस तरह की होनी चाहिए। ब्रिसल्स या तो स्ट्रेट होते हैं या क्रिस क्रॉस होते हैं। ये आप देख रहे हैं, या तो इस तरह लगे होंगे ब्रिसल्स ब्रश के अंदर या इस तरह से होंगे। तो इसमें रिसर्च में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, चाहे आप स्ट्रेट इस्तेमाल कर लें चाहे आप क्रॉस क्रॉस ब्रिसल्स हों वो इस्तेमाल कर लें, तो इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता आपकी टीथ क्लीनिंग में। तो इसलिए जो भी है अच्छा है। लेकिन एक और चीज़, इनकी अरेंजमेंट में जब आप इनको देखते हैं तो कुछ ब्रिसल्स छोटे होते हैं, कुछ लंबे होते हैं। कुछ ब्रशेज़ में ये होता है कि पहाड़ बने होते हैं ब्रिसल्स के, जिस तरह से मतलब एक ब्रिसल्स की ये लाइन इस तरह से ऊपर थोड़ी सी दूसरे ब्रिसल की लाइन बड़ी होगी, तो इस तरह से स्टेप्स बने होते हैं पहाड़ जैसे। तो उस तरह के ब्रिसल्स आपके गम्स को डैमेज कर सकते हैं, तो वो वाले ब्रिसल्स आपने इस्तेमाल नहीं करने। स्ट्रेट एक ही लाइन में जो ब्रिसल्स हों वो वाला ब्रश आप यूज़ करें। तो दो बातें हो गई, एक तो ब्रिसल्स एक्स्ट्रा सॉफ्ट हों, दूसरा उन ब्रिसल्स की जो अरेंजमेंट है वो क्रिस क्रॉस हो या स्ट्रेट लाइन हो, लेकिन वो एक ही लाइन पे होनी चाहिए, वो ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब जो कंपनी का आप ले लें, जितने रुपए का आप ले लें, अगर इन चीज़ों का ध्यान आप रख लेंगे तो आपकी सिलेक्शन जो है आपकी वो बहुत अच्छी हो जाएगी। अब हम आगे चलते हैं कि ब्रश करने का सही तरीका क्या है। अच्छा, तो डिफरेंट मेथड्स हैं ब्रशिंग के जो कि वक्त के साथ साथ तब्दील होते गए, काफ़ी सारे आए मेथड्स, लेकिन अब जो बेस्ट ब्रशिंग मेथड है उसका नाम है मॉडिफाइड बास टेक्निक। लेकिन अब ये नाम थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन टेक्निक बहुत आसान है। आपने करना क्या है, आपने दांतों के ऊपर ब्रश को रखना है 45 के एंगल पे। ये देखें, ये 90 का एंगल है, लेकिन आपने 90 के एंगल पे नहीं, 45 के एंगल पे लेके आना है। 45 के एंगल पे, और जो गम और टूथ की लाइन है उसके ऊपर आपने ब्रश को इस तरह से रखना है कि आपका जो ब्रश है वो आपके सारे दांतों को कवर करे और साथ में गम लाइन तक वो एक्सेस करे, लेकिन उसका ज़्यादा हिस्सा गम्स को टच ना करे। ब्रश का वन थर्ड हिस्सा टच करे लेकिन टू थर्ड हिस्सा दांतों को टच करे, और ये 45 का एंगल हो, और इस एंगल पे ब्रश को फर्मली जेंटल प्रेशर के साथ आपने पुश करना है, और फिर उस प्रेशर जेंटल प्रेशर के साथ एक फर्म प्रेशर के साथ आपने फिर क्या करना है, सर्कुलर मूवमेंट देनी है, दायरे में मूवमेंट देनी है, जिस तरह से आपको नज़र आ रही है इस तरह की मूवमेंट देनी है। और ये दांत की हर सरफेस पे यही मूवमेंट देनी है। आगे वाले दांत सिर्फ आपके दांत नहीं हैं जिनको ब्रश करना चाहिए, पीछे वाले भी दांत हैं, और ज़्यादातर कीड़े और कैविटीज़ पीछे का प्रॉब्लम बनती है, तो इसलिए आपने दांत के हर हिस्से की सफाई करनी है, बाहर से, पीछे से, अंदर से, और हर, और इवन के जो च्यूइंग सरफेस है जो कि जिससे हम चबाते हैं दांतों को, तो ये सरफेस, ये जो सतह होती है दांत की, इसको हम इग्नोर कर देते हैं, ब्रश नहीं करते, और ये सबसे अहम जगह है जहाँ पे कैविटी स्टार्ट हो सकती है, तो इसलिए इसको भी आपने ब्रश करना है। और इसके बाद आपने सारी ब्रशिंग में तकरीबन दो से ढाई मिनट लेने हैं हर सरफेस को साफ़ करते हुए। और इसके बाद आपने वही ब्रश की मदद से ज़बान को भी आप साफ़ कर सकते हैं। वैसे इसके लिए टंग स्क्रैपर यूज़ होते हैं, वो जो अलहदा से मिलते हैं, लेकिन आप आप ब्रश ही कर लें तो बहुत है, तो इसलिए इसी के साथ टंग को भी आप क्लीन कर लें। तो ये हो गया ब्रशिंग करने का ठीक तरीका। अब हम आते हैं ब्रश कितनी दफ़ा करना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं सुबह करना चाहिए, नाश्ते से पहला करना चाहिए, नाश्ते के बाद करना चाहिए, या फिर रात को सोने से पहले करना चाहिए, कब करना चाहिए ब्रश? तो देखें, ब्रश का जो मकसद होता है, दो मकासद हैं। एक, जो हम खाते हैं, हमारी जो ग़िज़ा के टुकड़े होते हैं या कुछ अज्जा जो मुंह पे लग जाते हैं, मुंह के अंदर, दांतों के अंदर फंस जाते हैं, उनको निकालना मकसद होता है। तो दूसरा मकसद क्या होता है कि ओवर द टाइम एक लेयर बनती है हमारे दांत के ऊपर जिसको प्लाक कहते हैं, एक येलो कलर की लेयर बनती है। तो उस लेयर को रिमूव करना हमारा मकसद होता है ब्रशिंग, और वो लेयर बनती है 24 घंटे के अंदर। तो इससे ज़ाहिर होता है खाना हम कब खाते हैं, हम दिन में तीन दफ़ा तो खाना खा लेते हैं। तो एक तो उस दिन में आप ब्रशिंग लाजमी करें कि दिन का लगा हुआ खाना आपका निकल जाए। मतलब अगर आप सारा दिन खाते रहते हैं, रात को ब्रश कर दें तो उससे वो खाना आपका निकल। दूसरा जो मकसद है वो है कि हमने वो जो प्लाक की लेयर है जो कि 24 घंटे के अंदर अंदर बनी है उसको हमने रिमूव करना है। तो क्या हो गया, 24 घंटे के अंदर आपका एक ब्रश लाजमी होना चाहिए ताकि वो लेयर रिमूव हो जाए, और हर खाने के बाद आपका ब्रश होना चाहिए ताकि आपकी ग़िज़ा, अगर हर खाना नहीं तो एक दो खाने के बाद। मकसद ये है कि दिन में सुबह सुबह कर लें और रात को सोने से पहले। सुबह सुबह करेंगे उस लेयर को रिमूव करने के लिए जो आपकी सारी रात की बनेगी, और दूसरी बात रात को आप इसलिए करेंगे कि सारा दिन जो आपने खाया है आपके मुंह के अंदर कुछ भी है वो रात को ना हो, आप सारा कुछ ब्रश ऑफ करके सो जाएं। तो रात को सोने से पहले, सुबह उठने के बाद, ये दो टाइम बेस्ट टाइम है ब्रश करने के। इन दौरान आप ब्रश कर सकते हैं। इसके अलावा टूथपेस्ट कैसा होना चाहिए इस पर मैंने वीडियो बनाई है, वो आप देख सकते हैं, और काफ़ी सारी वीडियोस मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, वो आप देख सकते हैं। और मज़ीद इस तरह की वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया।